तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल CAREER POINT और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाएँ।
फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? CAREER POINT में आप सभी का स्वागत है। मैं अंशुल आज आपके लिए लेकर आया हूँ 20 जून के DAILY CURRENT AFFAIRS का lecture। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का lecture। सबसे पहली न्यूज़ हमारे पास है नेशनल अफेयर्स के रिलेटेड। तो डॉक्टर हर्षवर्धन हैं जो हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं, जो ministry of science and technology, earth and science and health and well, family welfare, तो इन सब के मिनिस्टर कौन है? डॉक्टर हर्षवर्धन है। तो उन्होंने लॉन्च किया है इंडिया का first I lab, A D B T A M T G mobile diagnostic unit for covid testing. तो ये आई लैब का क्या मतलब है यहाँ पे कि जो इन्फेक्शियस डिजीज़ डायग्नोस्टिक लैब, तो इसका ये फुल फॉर्म क्या है? इन्फेक्शियस डिजीज़ डायग्नोस्टिक लैब। तो ये क्या करेगी, जो कोविड नाइन्टीन है उसकी टेस्टिंग को एक तरह से क्या करेगी, जल्दी से उसको मतलब जल्दी तेज़ी से करने का काम करेगी। तो ये in order to provide covid testing access to rural inaccessible areas of India, कि भी जो रूरल एरियाज़ हैं, इनएक्सेसिबल एरियाज़ मतलब क्या हो गया कि एक तरह से कि जहाँ पर पहुँचना बहुत ही मुश्किल होता है, जहाँ जैसे शहर है वहाँ पर क्या है कि टेस्टिंग वगैरह करना काफ़ी आसान होता है, लेकिन गाँव में वहाँ पर क्या होता है काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो उसको बढ़ाने के लिए क्या किया है कि जो ministry of science and technology है, अर्थ साइंस है, एंड जो healthy, health and family welfare के मिनिस्टर हैं कौन, डॉक्टर हर्षवर्धन, उन्होंने इनोग्रेट किया और फ्लैग ऑफ किया इंडिया की जो फर्स्ट आई लैब है, infectious disease diagnostic lab from New Delhi. New Delhi से इन्होंने जो इनोग्रेशन किया इसका और हरी झंडी दिखाई as a part of the D B T A M T Z command, जो कमांड का मतलब क्या है फुल फॉर्म यहाँ पे, कोविड मेडटेक मैन्युफैक्चरिंग डेवलपमेंट कंसोर्टिया। तो इसके तहत क्या किया इन्होंने, ये जो फ्लैग ऑफ किया है और इनोग्रेशन किया है आई लैब का। तो इसमें क्या है कि I lab is a mobile testing facility. Mobile testing facility का मतलब यहाँ पे ये हो गया कि ये चलती फिरती एक तरह से टेस्टिंग फैसिलिटी है कि मान लो किसी गांव में चलेगी तो वहाँ पे टेस्टिंग कर ले, फिर आगे चलेगी। तो मतलब ये नहीं है कि जैसे फिक्स्ड लैब क्या होती है कि भी एक जगह पे फिक्स्ड होती है तो वहाँ पे सैंपल्स वगैरह लाए जाते हैं, फिर वहाँ पे टेस्टिंग होती है। इसका मतलब ये नहीं है, इसका मतलब ये है कि आई लैब का मतलब क्या होगा, ये एक चलते फिरती क्या है टेस्टिंग फैसिलिटी है जिसको क्रिएट किया गया है आंध्र प्रदेश मेडटेक जोन के द्वारा ए एम टी जेड, जिसे and team with the support of department of biotechnology D B T है अंडर द नेशनल जो बायोफार्मा मिशन है being implemented by biotechnology industry research assistant council. तो ये जो ए एम टी जेड है उसके द्वारा जो क्रिएट किए गए हैं, उसके साथ किसको सपोर्ट किया था किसने, जो डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी है जो B I R A C के अंडर आता है, तो उसने क्या किया था, इसको सपोर्ट किया था और ये मोबाइल टेस्टिंग फैसिलिटी जो आई लैब नाम है इसका उसको बनाया गया था। तो डी बी टी के बारे में जान लेते हैं। सेक्रेटरी हैं इसके रेणु स्वरूप और हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। ए एम टी जी का जो हेडक्वार्टर है वो विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में है और जो इनके सी ई ओ हैं डॉक्टर जितेंद्र शर्मा हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कोल मिनिस्ट्री से रिलेटेड। कोल मिनिस्ट्री और जो फिक्की है उसका क्या हो गया आपस में इनिशिएटिव, उन्होंने एक ई ऑक्शन प्रोसेस का इनिशिएशन किया है, स्टार्ट की है उनके ऑफ इकतालीस जो कोल ब्लॉक्स हैं उनका क्या होगा, ऑक्शन होगा। एक तरह से ई ऑक्शन का मतलब ये होगा कि इंटरनेट पर ऑक्शन होगा। एक जो कॉमर्शियल माइनिंग है, कॉमर्शियल माइनिंग के लिए इकतालीस कोल ब्लॉक, कोल ब्लॉक का क्या होगा, जो ई ऑक्शन प्रोसेस होगा, ये लॉन्च बाय पीएम मोदी। तो पीएम मोदी के द्वारा क्या किया था, ये जो पूरा जो सेटअप वगैरह है ई कॉमर्स जो ये ऑक्शन है उसको लॉन्च किया गया था पीएम मोदी के द्वारा। On the lines on the announcement made by central government under twenty lakh crore का जो आत्मनिर्भर भारत अभियान का जो पैकेज वगैरह लॉन्च किया गया था भारत के इसके मोदी के द्वारा, पीएम मोदी के जो गवर्नमेंट है सेंट्रल गवर्नमेंट उसने, तो ये जून अठारह जून को 2020 में प्राइम मिनिस्टर ने क्या किया है कि उन्होंने दो जो stage elect two stage electronic auction of इकतालीस ब्लॉक जो for commercial mining through video conference. तो इन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू क्या किया कि जो इकतालीस कोयला कोयले के ब्लॉक हैं, कोयला ब्लॉकों हैं, उनका जो बेचने के लिए, ऑक्शन करने के लिए, उनकी नीलामी के लिए दो स्टेज का, दो स्टेज का यानी दो, दो वहाँ पे होंगे, दो तरह से दो स्टेज का वो होगा, दो चरणों में क्या होगा, जो ऑक्शन होगा वो दो चरणों में होगा। कमर्शियल माइनिंग, कमर्शियल माइनिंग क्या हो गया, जो वाणिज्यिक खनन है, यानी कि एक तरह से जो प्राइवेट जो सेक्टर के जो लोग हैं उनको क्या दिया जा सकेगा, जो, जो कोयले हैं, ताकि वो क्या कर सकें वहाँ पे माइनिंग करके जो अपना काम निकाल सकें, और जो सरकार को भी क्या मिलेगा उसमें ये जो रेवेन्यू है वो ऐड हो जाएगा सरकार के पास भी। तो जो commencement of auction process of this blocks is likely to contribute, तो जो एक ऑक्शन होगी इससे कि कितना क्या दो बीस हज़ार करोड़ रुपए जो रिवेन्यू है वो एनुअली आएगा स्टेट गवर्नमेंट को। On the central government front it is expected to garner the thirty three thousand crore of capital investment over next five to seven year. तो इसमें क्या है कि जो अभी जो ऑक्शन होने वाला है उसके बाद क्या हो जाएगा कि बीस हज़ार करोड़ रुपए तो एनुअली रिवेन्यू होगा सरकार को, जो जो स्टेट की गवर्नमेंट है, और जो तैंतीस हज़ार करोड़ का जो रिवेन्यू है वो हर साल किसको मिलेगा, next to five to seven years के, पाँच से सात साल में, अगले पाँच साल में सेंट्रल गवर्नमेंट को मिलेगा। तो ये हर साल तो जो स्टेट गवर्नमेंट है उनको हर साल मिलेगा बीस हज़ार करोड़ और सेंट्रल गवर्नमेंट को मिलेगा तैंतीस हज़ार करोड़ अगले पाँच से सात साल के लिए। तो मिनिस्ट्री ऑफ कोयला के कोयला कौन है, यूनियन मिनिस्टर है प्रहलाद जोशी, सेक्रेटरी है अनिल कुमार जैन, जो फिक्की है उसके प्रेसिडेंट है संगीता रेड्डी और हेडक्वार्टर है उसका नई दिल्ली में। नेक्स्ट है M N R E setups project development cell under Amitesh Kumar Sinha for investment in green energy sector. तो इसके बारे में जान लेते हैं। तो ministry of renew new and renewable energy है एम एन आर ई, उसने सत्रह जून को एक सेटअप किया प्रोजेक्ट डेवलपमेंट सेल यानी कि P D C under its joint secretary. तो इनकी जॉइंट सेक्रेटरी कौन है, तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि भी मिनिस्ट्री ऑफ जो न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी है जो उसके जो जॉइंट सेक्रेटरी है वो कौन है, अमितेश कुमार सिन्हा है। तो उन्होंने क्या किया, ये एक प्रोजेक्ट डेवलपमेंट सेल जो है वो सेटअप किया है to attract investment in clean energy specially in solar sector. तो क्या क्लीन एनर्जी का मतलब क्या हो गया कि एक तरह से जो स्वच्छ ऊर्जा है, यानी कि जो जिसमें हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी आ गया या फिर सोलर एनर्जी आ गया, विंड एनर्जी आ गया, तो उसमें जो इन्वेस्टमेंट वगैरह है उसको अट्रैक्ट करने के लिए, उसको अपनी तरफ खींचने के लिए क्या किया कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जो क्लीन एनर्जी है उसमें हो सके, स्पेशली इन सोलर सेक्टर। तो मुख्य रूप से किसमें जो सोलर सेक्टर है उसमें हो सके, तो उसके लिए क्या किया एक सेटअप प्रोजेक्ट डेवलपमेंट सेल का किया गया है। This cell will offer for investment those renewable energy projects where all the necessary work like detailed project report, land availability etc. have been completed.
तो ये जो सेल है वो इन उन जो जो प्रोजेक्ट है उन प्रोजेक्ट में अपना जो इन्वेस्टमेंट वगैरह है वो उनमें जो डालेगा, जो जिसमें क्या है कि अभी तो जिसकी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह है, डॉक्यूमेंट का काम है जो जैसे कि प्रोजेक्ट रिपोर्ट होगी, लैंड अवेलेबिलिटी होगी, सब कुछ कंप्लीट हो चुका है, तो उनमें क्या करेगा, नेसेसरी वर्क जो हो चुका है जहाँ पे, तो उसमें क्या करेगा, इन्वेस्टमेंट को अपना जो है ऑफर करेगा। तो नेक्स्ट इसके बारे में जान लेते हैं, ministry of renewable and new energy के बारे में, जो हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट है, इसके इंडिपेंडेंट चार्ज है किसको मिला हुआ है, राजकुमार सिंह को। नेक्स्ट है यूपी से रिलेटेड, यूपी ने सत्तावन लाख जो सत्तावन लाख बारह हज़ार नौ सौ पचहत्तर माइग्रेंट वर्कर्स को क्या दिया है, जो एम्प्लॉयमेंट दिया है, रोज़गार दिया है under MNREGA, highest in MNREGA. तो अभी पीछे न्यूज़ आई थी कि जो राजस्थान है उसने भी दिया था, तो उसको वो अभी सबसे हाईएस्ट हो गया था, लेकिन अभी कौन हो गया है, यूपी अभी हाईएस्ट हो चुका है। तो ऑफिशियल डाटा जो गवर्नमेंट का ऑफिशियल डाटा उसके अनुसार पंद्रह जून दो हज़ार बीस को उत्तर प्रदेश ने जो अपनी जो लिस्ट वगैरह प्रोवाइड की थी कि उसने कहा था कि जो उन्हें उसने सत्तावन लाख बारह हज़ार नौ सौ पचहत्तर वर्कर्स को छप्पन हज़ार नौ सौ इक्यासी गाँव का पंचायत गाँव की पंचायतों में क्या किया है, महात्मा गांधी जो नरेगा जो प्रोग्राम है, स्कीम है, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme, तो उसमें क्या किया है, रोज़गार दिया है उनको एक तरह से, making it the top Indian state to provide highest employment. तो इसको क्या है, इससे क्या होगा कि पूरा जो पूरे देश में सबसे ज़्यादा जो रोज़गार प्रोवाइड करने वाला कौन सा राज्य बन गया है, यूपी बन गया है। UP is followed by Rajasthan. तो उससे मैंने पिछले जो फर्स्ट वीक था हमारा जून में, उसमें पढ़ा था कि राजस्थान ने टॉप किया है, उस टाइम पे उसने टॉप किया था तिरपन पॉइंट पैंतालीस लाख वर्कर्स को काम दे करके। तो अभी जो उसको यूपी को, यूपी ने उसको ओवर पास कर लिया सत्तावन लाख के आसपास, लगभग सत्तावन लाख बारह हज़ार नौ सौ पचहत्तर को रोज़गार दे करके। लेकिन क्या है कि सेकंड नंबर पर है राजस्थान तिरपन पॉइंट पैंतालीस लाख वर्कर के साथ, आंध्र प्रदेश है छत्तीस लाख वर्कर के साथ तीसरे नंबर पर, और वेस्ट बंगाल है चौथे नंबर पर छब्बीस लाख के साथ, मध्य प्रदेश है पाँचवें नंबर पर तेईस पॉइंट पचानवे लाख वर्कर्स के साथ। तो ये नंबर पा, पाँच नंबर तक क्या है, जो टॉप फाइव जो प्रोवाइडर हैं मनरेगा के अंतर्गत काम करो देने वाले, उनको आपको नाम काफ़ी अच्छे से याद होने चाहिए। मनरेगा के बारे में जान लेते हैं, जो मनरेगा स्कीम है, Mahatma Gandhi employment guarantee act है, 2005 में ये पास किया गया था। तो इसको क्या गया नाम बाद में क्या कर दिया गया था, मनरेगा कर दिया गया था, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. तो इसमें जो नेशनल रूरल है वो वर्ड बाद में ऐड कर दिया गया था। तो इसमें क्या है कि 2005 सितंबर में इसको पास कर दिया गया था। It is an Indian labour law. तो ये क्या है कि भारत का एक क्या है कि श्रम कानून है जिसके अंतर्गत जो राइट टू वर्क है, यानी कि एक तरह से काम का अधिकार है कि सौ दिन के लिए कम से कम आपको गारंटी देती है कि भी सौ दिन को आपको काम मिलेगा ही मिलेगा, जो भी इसको मतलब इसके अंतर्गत अपने आप को रजिस्टर करवाता है जिसके पास कोई भी जॉब नहीं है। तो यूपी के चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ, कैपिटल है लखनऊ और गवर्नर है आनंदीबेन जो माफत पाई पटेल है, इसका पूरा नाम है आनंदीबेन पटेल भी कहते हैं इनको। तो नेक्स्ट है India's first ever climate change assessment, climate change tracker इन्होंने बनाया है, इंडिया का सबसे पहला बना है। इंडिया ने रिलीज किया उन्नीस जून को अपना first national report on the state of climate crisis prepared with the support of, कौन सी मिनिस्ट्री के साथ सपोर्ट किया है इन्होंने, ministry of earth science and edited by scientist of IIT जो मेट्रोलॉजी आईआईटी M है, यानी कि Indian Institute of Tropical Meteorology Pune. तो उनके साथ मिलकर के मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने ये रिपोर्ट तैयार की है। तो इसमें क्या कहा है कि जो नेक्स्ट इसमें पढ़ते हैं कि जो projections of the report are based on the I I T M earth system model and coordinated regional climate downscaling experiment database. तो जो ये डाउन डाउन जो इसका I I T M earth system model है और coordinated regional climate down down scaling experimental database है, तो इनका जो डाटा सेट्स वगैरह हैं उसके बेस पर ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट निकाली गई है। तो आई I T M के बारे में जान लेते हैं। डायरेक्टर है इसके प्रोफेसर रविशंकर नंजुंदिया और लोकेशन है इसकी पुणे महाराष्ट्र में। जो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस उसके मिनिस्टर कौन है? हर्षवर्धन है, डॉक्टर हर्षवर्धन। और जो सेक्रेटरी है वो है एम राजीवन। तो नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ क्या है कि जो सेंटर ने अप्रूव कर दिया है fund for implementation of Jal Jeevan Mission in Maharashtra, Karnataka and Tripura. तो महाराष्ट्र, कर्नाटक और त्रिपुरा में क्या कर दिया है, जो सेंटर ने अप्रूव कर दिया है जल, जो जल जीवन मिशन है उसके तहत जो अमाउंट है वो अभी इसको दे दी गई है, किसको, महाराष्ट्र को, कर्नाटक को और जो त्रिपुरा है उस उन स्टेट्स को दे दी गई है। पहले भी हमने पिछले से पिछले वीक में पढ़ा था कि कुछ तीन स्टेट्स को पहले भी दी गई थी, तो उनका स्टेट्स का आपको नाम बताना है कि किस किस को, को कितनी कितनी जो अमाउंट है वो दी गई थी। आपको कमेंट में इस सेक्शन में जो नाम बताना है उन तीनों का और उनके साथ साथ उनकी जो अमाउंट दी गई थी उनको जल जीवन मिशन के तहत उसके बारे में भी बताना है। तो on the lines of announcement made by prime minister Narendra Modi 2019 regarding Jal Jeevan Mission. तो जल जीवन मिशन के बारे में 2019 में प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री मोदी जी ने क्या की थी, अनाउंसमेंट की थी। तो उसमें क्या कहा था कि which aims to provide functional household tap connection की फंक्शनल हाउस होल्ड टैप कनेक्शन का मतलब क्या है कि हर घर को क्या मिलेगा, जल मिलेगा। तो उसके तहत ये जल जीवन मिनिस्ट्री का जल जीवन मिशन है वो स्थापित किया गया था। टू अठारह करोड़ रूरल हाउस होल्ड, तो हर अठारह करोड़ जो गाँव के घर हैं वहाँ पे क्या मिलेगा, फंक्शनल हाउस टैप कनेक्शन मिलेगा बाय द ईयर 2024। तो 2024 तक पूरे देश में हर घर में क्या मिलेगा, जल मिलेगा, जो ग्रामीण जल ग्रामीण एरियाज हैं वहाँ पे। The centre has earlier approved funds for the implementation of Jal Jeevan Mission for Odisha, Meghalaya, Assam and Bihar. तो इन चार स्टेट्स के लिए इन्होंने पहले दे दिया है। After the Madhya Pradesh, Jharkhand and West Bengal received fund allocation for the same. तो ये जो पिछले वीक हमने पढ़ा था ये कौन से कौन से स्टेट थे, मध्य प्रदेश, झारखंड एंड वेस्ट बंगाल। तो इन्होंने इनको मिले थे। Now extending this scheme further to the other states, centre has now approved funds to the following states for जो अभी किसको अभी नेक्स्ट इसको एक्सटेंड कर दिया गया है तीन स्टेट्स के लिए। और तो वो कौन से कौन से स्टेट्स, तो पहला है महाराष्ट्र, उसको मिले हैं अठारह सौ उनतीस करोड़। जो कर्नाटका है उसको मिले हैं ग्यारह सौ एटी नाइन पॉइंट फोर्टी करोड़। और जो पंद्रह एक सौ छप्पन पॉइंट इकसठ करोड़ मिले हैं किसको, त्रिपुरा को for Jal Jeevan Mission in the state.
तो जल जीवन मिशन के बारे में जान लेते हैं, इसका क्या है कि मेन मकसद है कि हर जो गांव का घर, हर घर है पूरे देश में, उसको एक तरह से क्या मिले, जो पोर्टेबल वाटर है यानी एक तरह से पानी, साफ पानी मिले। पचपन लीटर तक पर पर कैपिटा पर डे का क्या है ये जो सर्विस है उसको लिमिट रखी गई है कि पचपन लीटर कम से कम उनको मिलेगा, रेगुलर बेसिस पे मिलेगा और लॉन्ग टर्म बेसिस पे मिलेगा। तो estimated outlay of the mission is three point sixty lakh crore. तो क्या है कि इसमें क्या है कि जो टोटल इसका रिवेन्यू वो माना गया है कि वे खर्चा कितना आएगा, तो तकरीबन तीन पॉइंट साठ लाख करोड़ रुपए का तक का खर्चा आएगा सेंटर और स्टेट दोनों का शेयर मिला करके। तो उसमें सेंटर का स्टेट कितना होगा, दो पॉइंट जीरो आठ लाख करोड़ होगा, और जो स्टेट का शेयर है वो एक पॉइंट पाँच दो लाख करोड़ होगा। टोटल जो पूरा जल जीवन मिशन है पूरे इंडिया में, तो उसको ये उसका ये खर्चा एक तरह से क्या है कि जो राशि है ये वो इतना अनुमानित परिव्यय है जो ये इतना होगा तीन पॉइंट छः लाख साठ लाख करोड़ रुपए। तो नेक्स्ट है इंटरनेशनल न्यूज़। इंडिया को second, India second major driver of global energy consumption in twenty nineteen after China. तो क्या है कि पूरे जो वर्ल्ड है उसमें चाइना के बाद सेकंड जो एनर्जी ग्लोबल एनर्जी कंजप्शन है उसके ऊपर सेकंड रैंक मिली है इंडिया को। सिक्सटी नाइन्थ एडिशन निकाला गया है बीपी स्टैटिस्टिकल रिव्यू ट्वेंटी ट्वेंटी का। तो सत्रह जून को ये according to sixty ninth edition of statistical review of world energy twenty twenty, तो ये statistical review of world energy twenty twenty सत्रह जून दो हज़ार बीस को रिलीज़ की गई थी, सिक्सटी नाइन्थ एडिशन था इसका, which collects and analysis energy data from twenty nineteen. तो इन्होंने जो ट्वेंटी नाइनटीन ईयर गया है अभी, तो उसका डाटा इन्होंने निकाला है, रिलीज़ किया गया था। यूनाइटेड किंगडम के बेस है एक कंपनी जो एक तरह से जो एनजीओ है एक तरह से लगा लो। तो उसमें क्या है कि जो based on oil and gas company है बीपी पीएलसी, तो बीपी पीएलसी एक कंपनी है यूके की, तो उसने ये डाटा रिलीज़ किया है। India was the second major market after China to increase primary energy consumption. तो प्राइमरी एनर्जी कंजप्शन के बारे में जो मान लो जो प्राथमिक जो एनर्जी का मतलब क्या है, ऊर्जा खपत के मामले में चाइना के बाद सेकंड नंबर पे कौन आ गया है, इंडिया नंबर पे आ गया है after China to increase primary. तो इंडिया चाइना के बाद इंडिया आ चुका है। On the other hand India's energy consumption in twenty nineteen was the third largest only after China and United States. तो ये तो था कि भी प्राइमरी एनर्जी के बारे में, टोटल एनर्जी के बारे में अगर माना जाए, एनर्जी कंजप्शन के बारे में माना जाए तो दो हज़ार उन्नीस में चाइना के बाद और यूएस के बाद थर्ड नंबर पर कौन आया है, इंडिया आया है। तो यूएस की चाइना की है one forty one point seventy E J and United State की है ninety four point six five E J, और जो इंडिया की है वो थर्ड नंबर पे है thirty four point zero six E J and increase of two point three percent. तो दो हज़ार अठारह से ये तकरीबन दो पॉइंट तीन परसेंट का इसमें इंक्रीज आया है। तो जो B P L P L C है उसका हेडक्वार्टर है लंदन यूनाइटेड किंगडम में, और सी ई ओ इसके बर्नार्ड लूनी। नेक्स्ट है economy and business related news. तो Indian economy to contract by four percent in twenty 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 one. तो जो दो हज़ार बीस इक्कीस का जो अभी जो साल रहने वाला है उसमें जो इंडिया की इकोनॉमी है वो चार परसेंट तक कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है। किसने? जो एडीबी फोरकास्ट किया है, यानी एडीबी यानी कि एशियन एशियन डेवलपमेंट बैंक ने ये फोरकास्ट किया है। तो जो ये डेवलप किया है जो फिस्कल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी के लिए इन्होंने किया है, ending on thirty first March twenty twenty one. तो ये जो मतलब एक अप्रैल दो हज़ार बीस से लेकर के जो इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक का कार्यकाल रहता है और साल रहने वाला है, उसमें कितने जो कर सकते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं भारत की जीडीपी, तो वो कर सकती है इकोनॉमी तकरीबन चार परसेंट तक वो हो सकती है before growing five point zero percent in financial year twenty twenty one. मतलब कि अभी अभी चार परसेंट है, उसके बाद जो दो हज़ार इक्कीस का वो आएगा फाइनेंशियल ईयर, तो उसमें ये पाँच परसेंट तक क्या कर सकती है, ग्रो कर सकती है। For countries in developing Asia ADB forecast growth of zero point one percent in twenty twenty. तो जो जो डेवलपिंग एशिया की कंट्रीज़ वगैरह हैं उनके लिए जो टोटल ग्रोथ की गई है वो जीरो पॉइंट एक परसेंट की की गई है ट्वेंटी ट्वेंटी के लिए। जो developing Asia refers to a group of forty countries हैं, जो मतलब क्या है कि जो एडीबी की मेंबर हैं चालीस कंट्रीज़, तो उनको एक डेवलपिंग एशिया क्या है ग्रुप है उसको बनाया गया है, उसका नाम रखा गया है डेवलपिंग एशिया। तो उसकी जो ओवरऑल मतलब एक तरह से क्या कही है, जो जीडीपी फोरकास्ट वगैरह की गई है वो जीरो पॉइंट एक परसेंट कही गई है। तो next growth of South Asia is predicted to contract by three percent. तो साउथ एशिया की कितनी गिर सकती है, तीन पॉइंट जो तीन परसेंट से गिर सकती है फॉर फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी। और जो financial year twenty one twenty two है उसके लिए ग्रोथ क्या की गई है, फोर पॉइंट नाइन कर दी गई है। पहले इसको सिक्स परसेंट था लेकिन उसको घटा करके अभी फोर पॉइंट नाइन परसेंट कर दिया गया है। जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है उसका हेडक्वार्टर है जो मंडुलियोंग है फिलीपींस में, और प्रेसिडेंट है मसातसुको असाकावा, और मेंबर्स हैं इसमें सिक्सटी एट मेंबर्स हैं। नेक्स्ट अपॉइंटमेंट रेजिग्नेशन से रिलेटेड जो जे एस डब्ल्यू है, जिंदल स्टील स्टील वर्क्स, उसके सीमेंट है, सीमेंट जो एक उसकी ग्रुप के जे एस डब्ल्यू ग्रुप का एक पार्ट है जो जे एस डब्ल्यू सीमेंट, उसने उन्नीस जून को सौरव गांगुली और सुनील छेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। तो सौरव गांगुली क्या है कि इंडियन जो क्रिकेट टीम क्रिकेट कैप्टन है, फॉर्मर इंडियन क्रिकेट कैप्टन रह चुके हैं, और करंट क्या है बीसीसीआई के प्रेसिडेंट है। और जो सुनील छेत्री हैं वो कैप्टन है इंडिया की नेशनल फुटबॉल टीम के, और जो बेंगलुरु फैन क्लब है उसके क्या है ब्रांड एम्बेसडर है for their marketing campaign leaders choice in West Bengal, Bihar and Orissa. तो वेस्ट बंगाल, बिहार और उड़ीसा के जो क्षेत्र हैं उनमें अपने जो ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर किसको बनाया है, सुनील छेत्री और सौरव गांगुली को, जो जे एस डब्ल्यू ग्रुप है उसने अपना जे एस डब्ल्यू सीमेंट ने बनाया है। तो जे एस डब्ल्यू जो ग्रुप है उसका चेयरमैन है सज्जन जिंदल, हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में, और जो जे एस डब्ल्यू सीमेंट है उसके मैनेजिंग डायरेक्टर है Parth Jindal, chief executive officer CEO है इसके नीलेश नरवेकर, और हेडक्वार्टर इसका भी कहाँ है, मुंबई महाराष्ट्र में। तो नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं एक्विजन एंड मर्जर के बारे में।
तो सऊदी अरेबिया की एक पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड है, उसने बाय किया दो पॉइंट तीन दो परसेंट का stake in Jio platforms for the eleven three six seven crore. तो अभी क्या है कि अभी पिछले वीक में भी और उससे मतलब तकरीबन दो महीने से ये जो जियो है उसमें तकरीबन क्या है, हर बार हर रोज हर हर एक वीक में एक इन्वेस्टमेंट वगैरह कोई ना कोई खरीद रहा है। तो अभी किसने खरीदा है कि जो सऊदी अरेबिया की कंपनी है पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड, उसने दो दो पॉइंट तीन दो परसेंट का स्टेक खरीदा है ग्यारह हज़ार तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपए के लिए। तो इसमें जो इलेवंथ डील है ये टोटल एक तरह से विद सऊदी अरेबिया की पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड। तो इसने क्या किया है, जो जियो के प्लेटफॉर्म उसमें अपना हिस्सेदारी खरीदी है दो पॉइंट तीन दो परसेंट की। With this investment Jio platform has raise कितना हो गया टोटल, इनकी जो अमाउंट इन्होंने रेज कर ली है वो है एक लाख पंद्रह हज़ार छः सौ तिरानवे पॉइंट पचानवे करोड़ की, यानी तकरीबन एक पॉइंट पंद्रह लाख करोड़ का जो अमाउंट है ये अब तक ये रेज कर चुके हैं from leading global investment since April दो हज़ार अप्रैल बाईस दो हज़ार बीस। तो बाईस अप्रैल से इनकी इन्वेस्टमेंट की जो प्रक्रिया है वो चालू हुई थी और अभी तक इसमें एक पॉइंट पंद्रह लाख करोड़ ये इन्वेस्टमेंट अपने पास ले चुके हैं। Which is the largest continuous fund raise by company in world. तो पूरे वर्ल्ड में ये किसी भी कंपनी के द्वारा इतने फंड आज तक नहीं रेज किए गए हैं, तो ये सबसे मतलब पहली है, लार्जेस्ट है पूरे वर्ल्ड में। This investment estimate the equity value of Jio platform at four point ninety one lakh crore. तो इक्विटी की वैल्यू कितनी होगी इसकी, four point nine one lakh crore and its entrepreneur value कितनी होगी five point one six one six lakh crore. तो पीआईएफ के बारे में जान लेते हैं। जो पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड है इसका हेडक्वार्टर है रियाद सऊदी अरेबिया में और इसके चेयरमैन है प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान बिन जो अब्दुल्ला अजीज अल सऊद। तो ये क्या है, एक पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड है जो ये सरकारी वो है, वहाँ पे फंड है, उसने क्या खरीदा है, दो पॉइंट तीन दो परसेंट का स्टेक खरीदा है। जो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड है उसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है और चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है इसके, मुकेश धीरूभाई अंबानी। नेक्स्ट है CCI approves acquisition of Metso Oyj mineral business by Outotec Oyj. तो ये जो खरीदी है कंपनी किसने, सीसीआई ने इसको अप्रूव कर दिया है। जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है उसने जो एक्विजन है मेट्सो ओइज का, जो मेट्सो है उसका मिनरल्स का बिजनेस है जो उसको किसने खरीद लिया है, जो आउटोटेक ओइज है, ऑटोटेक इसको नाम से जाना जाता है। तो under section thirty one one of competition act two thousand two, इसके तहत ये खरीदा गया है, जो एक्विजिशन किया गया है एक तरह से जो अधिग्रहण किया गया है। तो propose combination is subject to change made by the parties under regulation twenty five one A. तो इस ट्वेंटी फाइव वन ए जो रेगुलेशन एक्ट है उसके तहत ये जो होता है सब्जेक्ट टू जो कम्बिनेशन होता है एक तरह से चेंजेस चेंज होता है पार्टीज़ के बीच में। तो ये कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का जो twenty five one A regulation act है उसके तहत होता है। और ये जो एक्ट था competition competition commission of India regulation act, ये तो टू थाउजेंड वन इलेवन में पास किया गया था।
तो combination of combination will be achieved through a partial जो demerger of Metso Mineral as per the Finnish Companies Act. तो फिनिश कंपनीज एक्ट के तहत क्या होगा, एक पार्शियल डीमर्जर होगा किसका, मेट्सो मिनरल्स का। तो जो आउटोटेक है उसके बारे में जाने तो प्रेसिडेंट एंड सीईओ उसके हैं मरकू तारासवारा और जो मेट, मेट्सो है उसके जो प्रेसिडेंट हैं सीईओ हैं वो है पेका वो वोरामो। नेक्स्ट न्यूज़ है साइंस एंड टेक्नोलॉजी रिलेटेड। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में क्या किया गया है, नेक्स्ट न्यूज़ क्या है कि जो नासा है, नासा एस्ट्रोनॉट्स हैं, एस्ट्रोनॉमर्स हैं, उन्होंने डिस्कवर किया है 240 साल पुराना, 240 साल का जो न्यूट्रॉन स्टार है Swift J eighteen eighteen point zero one six zero seven, तो ये इसका नाम रखा गया है after recent x ray burst. तो एक्सरे बर्स्ट के, के बाद क्या किया गया है, इसको डिस्कवर किया गया है। तो जो स्टडी पब्लिश की गई है एस्ट्रोफिजिकल जर्नल लेटर्स में, एस्ट्रोनॉमर्स एट नासा, नासा के, नासा का हेडक्वार्टर क्या है, वाशिंगटन डीसी है, और नासा की फुल फॉर्म क्या है, National Aeronautics and Space Administration. तो उन्होंने डिस्कवर किया है यंगेस्ट नॉन मैग्नेटार। मैग्नेटार क्या होता है, न्यूट्रॉन स्टार होता है, उसका नाम रखा गया है Swift J eighteen eighteen point zero one six zero seven. About सोलह हज़ार जो लाइट ईयर है, कितने दूर है, सोलह हज़ार लाइट ईयर दूर है, प्रकाश पर, प्रकाश वर्ष दूर है जो पृथ्वी है उससे। तो ये एक नया जो स्टार है एक तरह से न्यूट्रॉन स्टार, उसको खोजा गया है। It was the first discovered back on March 12 by NASA's Neil Gehrels Swift observatory. तो इस ऑब्जर्वेटरी से इसको सबसे पहले 12 मार्च को जो खोजा गया था। When a large amount of X-rays were emitted by it, तो इसके द्वारा क्या की थी, काफ़ी जो लार्ज अमाउंट की जो एक्सरेज वगैरह हैं वो एमिट की गई थी, तो इसको खोजा खोज दिया गया था। तो यूरोपियन स्पेस एजेंसी कौन सी है, X M M Newton observatory and NASA's जो new N N U star telescope है उसने क्या है, दोनों को दोनों ने स्टडी किया है। तो इसको मैग्नेटार को स्टडी करके क्या मिला है कि ये, ये यंगेस्ट स्टार है, 240 साल, सिर्फ 240 साल पुराना है ये जो स्टार है। तो नासा के बारे में जो हेडक्वार्टर है इसका ये वाशिंगटन डीसी यूनाइटेड स्टेट्स, और एडमिनिस्ट्रेटर है कौन, जिम, जिम ब्रेडेनस्टाइन। नेक्स्ट न्यूज़ है आईआईटी मंडी से रिलेटेड, उन्होंने डेवलप किया है herbal infusion technology to help farmers in the mid Himalayan region. तो मिड हिमालयन रीजन जो मध्य हिमालयन का, हिमालयों का रीजन है, हिमालय का रीजन है, तो उसमें क्या किया है, जो फार्मर्स हैं उनको हेल्प करने के लिए एक आईआईटी मंडी ने एक वो क्या निकाला है, एक डेवलप किया है हर्बल इन्फ्यूजन टेक्नोलॉजी। तो इस टेक्नोलॉजी के is ready to license industries interested in working with enabling women of command. तो वुमेन ऑफ कमांड को इनेबल करने के जो वर्क ई, ई, ई वॉक है उसको इनेबल करने के लिए जो लाइसेंस वगैरह वो इंटरेस्टेड है जो भी कंपनी, उसके लिए ये टेक्नोलॉजी रेडी है। A rural incubator at IIT Mandi है, तो आईआईटी मंडी में ये क्या है, एक तरह से जो रूरल ग्रामीण इंक्यूबेटर है। In the interest of empowering the Kamand valley farmers, तो कमांड वैली फार्मर्स के क्या है, उनको एम्पावर करने के लिए एक तरह से उनके जो रुचि बढ़ाने के लिए उनको क्या दिया जाएगा, इसको काम, उनके काम, उनके साथ काम करने के लिए जो ये जो डेवलप की गई है टेक्नोलॉजी उसके बारे में बताया गया है। तो जो आईआईटी मंडी है उसके चेयरपर्सन है सुबोध भार्गव और जो डायरेक्टर है कौन है, प्रोफेसर टिमोथी ए गोंजाल्वेज। तो ओबिचुरीज के बारे में जान लेते हैं। वेटरन इकोनॉमिस्ट है और मेंबर रह चुके हैं टेंथ फाइनेंस कमीशन के बीपीआर विठल बारू, उनका देहांत हो गया नाइन्टी थ्री की जो उम्र में। तो जो उन्नीस जून को इनका देहांत हो गया था। ये क्या थे, मेंबर थे टेंथ फाइनेंस कमीशन के, आईएएस थे, आईएएस भी थे पहले बीपीआर जो विठल बारू थे, उनका देहांत हो गया तिरानवे के हैदराबाद में देहांत हुआ इनका। तो ओल्ड एज रिलेटेड एलिमेंट्स वगैरह हैं उनसे की वजह से इनका देहांत हो गया है। तो इनका जन्म 1926 में हुआ था। तो इनके बारे में कुछ फैक्ट्स वगैरह जान लेते हैं। उन्होंने he attended the Quit India session of Indian National Congress in Mumbai and involve himself in the national movement. तो इन्होंने क्या किया, जो भारत छोड़ो आंदोलन है उसको में भी क्या किया था, अपने आप को अपना वो पार्टिसिपेशन दिया था जो इंडियन नेशनल कांग्रेस द्वारा मुंबई में स्थापित की गई थी एक तरह से जो सेशन था वहाँ पे। तो he was the first Indian president of the MCC students union to fly the Indian tricolour. तो इन्होंने क्या था, भारतीय तिरंगा फहराने वाले एमसीसी छात्र संघ के, के हैं पहले भारतीय राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, पहले भारतीय अध्यक्ष थे sorry. After his retirement he was involve with many social organisation causes. तो इन्होंने क्या किया, रिटायरमेंट के बाद भी क्या है जो अपना जो सामाजिक जो क्या है कि सामाजिक संगठनों के साथ जुड़ करके उन्होंने काम किया और इंक्लूडिंग किस किस के साथ जो किया है, Nizam trust, Hyderabad literacy society और जन विज्ञान विज्ञान वेदिका है उनके साथ इन्होंने काम किया। तो सी ई एस के बारे के बारे में जान लेते हैं। इसका हेडक्वार्टर है हैदराबाद तेलंगाना, चेयरमैन है प्रोफेसर आर राधाकृष्णन। नेक्स्ट स्क्रिप्ट राइटर थे और फिल्म मेकर थे के आर सच्चिदानंद, जो उनका क्या हो गया, सच्चिदानंद का देहांत हो गया है। तो अठारह जून को इनका देहांत हो गया, जो सच्ची भी इनको कहते थे एक तरह से। तो ये मलयालम स्क्रिप्ट राइटर थे और डायरेक्टर थे, इनका देहांत हो गया कार्डियक अरेस्ट की तरह वजह से। और हाइपोक्सिक जो ब्रेन डैमेज हुआ था इनका जुबली मिशन हॉस्पिटल थ्रीसूर में इनका देहांत हुआ है। ये वाज क्या है, नेटिव ऑफ जो कोडुंगुलूर है थ्रीसूर में, वहाँ के ये निवासी थे। तो नेक्स्ट है वेटरन जर्नलिस्ट थे और फ्रीडम फाइटर थे दीनू रानादीव, उनका देहांत हो गया पचानवे साल की उम्र में, तो सत्रह जून को इनका देहांत हुआ था। तो क्या थे ये पत्ते एक तरह से जो वेटरन पत्रकार भी थे वो, तो इनका जो दादर महाराष्ट्र में है उनका बीमारी की वजह से क्या हो गया, देहांत हो गया है। नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में इनका जन्म हुआ था, जो दहानू तहसील है किसके, पालघर डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में, तो वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। तो इन, इनको क्या क्या अवार्ड मिले हैं, received life time achievement award for जो मंत्रालय जो मंत्रालय विधानमंडल वत्थर संघ के द्वारा और मुंबई प्रेस जो क्लब है उसके द्वारा red ink award of life time achievement 2019 में इनको मिला था। तो ये कुछ अवार्ड भी इनको मिले थे। तो महाराष्ट्र का राजधानी है मुंबई, चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे और गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी। तो नेक्स्ट न्यूज़ है इंपॉर्टेंट डे से रिलेटेड, जो वर्ल्ड रेफ्यूजी डे है तो बीस जून को मनाया जाता है, बीस जून दो हज़ार बीस को। तो इस, इस जो हर साल ये चार चार दिसंबर को इन्होंने क्या था, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है उसने डिसाइड किया था कि जो दो हज़ार से लेकर के बीस जो हर साल बीस जून को क्या मनाया जाएगा, जो वर्ल्ड रेफ्यूजी डे है वो मनाया जाएगा।
In this resolution green जो जनरल असेंबली उसने क्या किया था कि जो 2001 को mark the fiftieth anniversary of 1951 convention, तो जो स्टेट्स स्टेटस ऑफ रेफ्यूजी है, रेफ्यूजी से रिलेटेड जो कन्वेंशन वगैरह 1951 में पारित किया गया था, तो उसकी जो पचासवीं सालगिरह थी 2001 में, तो तब से क्या किया इन्होंने शुरू कर दिया कि भी बीस जून को हर साल क्या मनाया जाएगा, वर्ल्ड रिफ्यूजी डे मनाया जाएगा। ये क्यों मनाया जाता है? तो जो रेफ्यूजीज़ वगैरह हैं उनके खिलाफ अवेयरनेस फैलाने के लिए और उनको सपोर्ट मिल सके, ताकि इसके लिए क्या करते हैं, जागरूकता बढ़ाने के लिए क्या मिला है, ये हर साल उनको सम्मानित भी किया जा सके, तो ये इसलिए मनाया जाता है जो हर साल बीस जून को वर्ल्ड रेफ्यूजी डे। तो अफ्रीकन रेफ्यूजी डे है वो भी क्या है कि जो काफ़ी साल 2000 2000 से तो काफ़ी पहले से ही अफ्रीकन रेफ्यूजी डे भी 20 जून को मनाया जाता है। तो यूनाइटेड नेशन ने क्या किया कि उनको अफ्रीकन जो यूनिटी है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकन यूनिटी, तो उनसे बात करके क्या कहा कि भी हर साल अब से अफ्रीकन रेफ्यूजी डे के साथ साथ इंटरनेशनल रेफ्यूजी डे भी पूरे वर्ल्ड में क्या मनाया जाएगा, बीस जून को ही मनाया जाएगा। तो यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर, जनरल असेंबली का हेडक्वार्टर कहाँ है, जो न्यूयॉर्क सिटी में है। हेड इसके हैं वोल्कन बोजकिर, और जो कि एक प्रेसिडेंट है वहाँ के, और मतलब एक जो इसके हेड को क्या कहते हैं, प्रेसिडेंट कहते हैं, और पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन इसका यूनाइटेड नेशंस। स्टेट न्यूज़ क्या है, मणिपुर ने अपना nineteen great June uprising day बनाया है अठारह जून को। तो अठारह जून को 2020 को मणिपुर ने अपना उन्नीसवां ग्रेट जून अपराइजिंग डे मनाया इन मेमोरी ऑफ अठारह पीपल वो लॉस्ट their life on अठारह जून। तो अठारह जून 2001 को अठारह लोगों की जान चली गई थी इन द जून, तो जून के अठारह अठारहवीं तारीख को उनकी जान गई थी। New uprising to protect the territorial integrity of Manipur. तो जो मणिपुर की जो जो मणिपुर की टेरिटोरियल जो अखंडता है, क्षेत्रीय अखंडता है, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है, तो उसको बचाने के लिए जून अपराइजिंग के टाइम पर क्या हो गया था, जून विद्रोह हुआ था, तो उसमें क्या हुआ था, इनकी देहांत हो गया था, अठारह अठारह जो लोग थे उनका उनकी जान चली गई थी। तो उसकी उसको याद करने के लिए अठारह जून को मनाया जाता है जो ग्रेट जून अपराइजिंग डे। तो इसमें क्या है, this day is observed in all parts of the state and पूरे स्टेट में पूरे स्टेट में मनाया जाता है। And main event took place at Kekru Pat मैट्रिस मार्टियर्स मेमोरियल। तो इस मेमोरियल में क्या मनाया जाता है, जो मेन इवेंट है वो यहाँ मनाया जाता है। वैसे पूरे देश पूरे स्टेट में क्या मनाया जाता है, ये स्टेट ऑब्जर्व किया जाता है डेट। तो जो commemoration was organised by the observation committee headed by Sunil Kamran. तो सुनील कामरान के द्वारा ये कमेटी उसको हेड करती है। तो उस, उसने ये जो आयोजन है वो किया था। और जो फिरोजिया फिरो फिरोरिजेम नंदो लुआंग है उनके द्वारा ये क्या की जाती है, तो इन दोनों के द्वारा ये कमेटी हेड की जाती है। तो इन इन्होंने अब की बार जो आयोजन है वो किया था। The family of the martyrs and leaders of civil society organisation, तो ये जो मार्टियर्स जो शहीद हुए थे तो उनके परिवार और जो सिविल सोसाइटी संगठन है, जो मीरा पाइबी ग्रुप्स हैं और कम्युनिटी लीडर्स हैं, वो सब क्या करते हैं, जो एनिवर्सरी कमेमोरेशन है सो उसको सालगिरह के क्या करते हैं, जो उसमें भाग लिया उन्होंने, सबने भाग लिया था।
तो इसकी हिस्ट्री क्या है कि June uprising was a protest to protect the integrity and जो सेंसिटिविटी है of Manipur territory against the insertion of without territories limit in the uh, amended ceasefire agreement between Union Government and National Socialistic Council of Nagaland. तो इन दोनों के बीच में क्या हुआ था, सीज फायर हुआ था कि भी एक तरह से, तो उसके खिलाफ ये जून अपराइजिंग वगैरह हुई थी। तो जो, जो मणिपुर है उसकी जो टेरिटरी है उसकी इंटीग्रिटी और जो सेंसिटिविटी है, यानी एक तरह से क्या है कि पवित्रता को बचाने के लिए ये सब जो जून अपराइजिंग हुई थी, जून में जो विरोध विरोध विद्रोह हुआ था, तो उसका क्या है उसमें अठारह लोगों की जान गई थी। तो union government remove the offended word, तो जो ऑफेंडेड वर्ड्स वगैरह यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा यूज किए गए थे उसमें जो सीज फायर एग्रीमेंट था तो उसको फिर गवर्नमेंट ने बाद में हटा लिया था। नेक्स्ट न्यूज़ है India to become president of United States United Nation Security Council for August 2021। तो क्या है कि अभी इंडिया को क्या है प्रेसिडेंट, इंडिया प्रेसिडेंट होगा यूनाइटेड नेशन जो सिक्योरिटी काउंसिल है वो पंद्रह मेंबर की, उसका for the month of August 2021। तो अगस्त 2021 के लिए जो इंडिया है वो प्रेसिडेंट होगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का, which has been elected as a non permanent member for the. तो अभी जो कल की हमने न्यूज़ पढ़ी थी उसमें कहा था कि जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू के लिए जो दो साल के लिए जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसका जो नॉन परमानेंट मेंबर बन जाएगा इंडिया। तो उसके साथ उसके साथ साथ एक और न्यूज़ आई है कि इंडिया को जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है तो अगस्त महीने के लिए 2021 में प्रेसिडेंट भी बना दिया जाएगा। Following the English alphabetic order of member states में presidency of the council is held by each of the member in turn for one month. तो क्या है कि अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के नाम की तरह क्या होता है, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर पर जो हर मेंबर है, जो भी मेंबर है, पंद्रह मेंबर है, उसमें से पाँच जो परमानेंट मेंबर है और दस जो है वो क्या है एक टेम्प्रेरी मेंबर है, तो उन सबको क्या है नॉन परमानेंट मेंबर है, तो उन सबको एक एक महीने के लिए हर जो हर महीने क्या मनाया जाता है, हेड बनाया जाता है। तो पूरे तो अगस्त दो हज़ार इक्कीस के लिए जो महीना है उसके लिए इंडिया को बनाया जाएगा president of the United General Assembly. तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। कल के lecture में हम पढ़ेंगे इक्कीस जून के current affairs. तो कल हम पढ़ेंगे तो पूरे वीक के current affairs पढ़ने वाले हैं, सॉरी इक्कीस जून के नहीं, पूरे वीक के हम करंट अफेयर पढ़ने वाले हैं जो अभी वीक गया है पंद्रह जून से लेकर के जो बीस जून का वीक है उसके current affairs का पूरी वीकली क्विज हम लेने वाले हैं कल। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि जो चैनल से जुड़ी सारी जानकारी है वो आपको समय समय पर मिलती रहे। Thank you, thank you very much.